यही यहाँ पर उसे कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ। अगर मुझे नाराज़ होना होता तो उस रात ही मैं तुमसे नाराज़ हो जाता जब तुमने मुझे सब कुछ बताया था। सो यहाँ पे हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिस रात मैंकॉन और यही एक साथ होते हैं। यहाँ पर मैंकॉन यही से बातें कर रहा होता है, तभी दिखाया जाता है कि यही सो गया है, बट एक्चुअली वहाँ पर यही सोता नहीं है। वो मैंकॉन की सारी बातें सुनता है, जहाँ पर मैंकॉन उसे कहता है कि मैंने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था जब हम दोनों कपल्स नहीं थे। अगर वो स्कॉलरशिप मुझे मिल जाती है तो प्लीज़ तुम मुझसे नाराज़ मत होना, मैं बहुत डरा हुआ हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मुझे क्या करना चाहिए। यहाँ पर मैंकॉन सो जाता है। उसके बाद दिखाया जाता है यही को, जो कि वहाँ पर इन सारी बातों को सुनता है। सो यहाँ पे यही बात बताता है मैंकॉन को यही और कहता है मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं तुम्हारी सारी बातों को उस दिन सुन चुका था। यही की ये बातें सुन के मैंकॉन उसे कहने लगता है मैं बहुत बुरा हूँ ना, हमेशा तुम्हें रुला देता हूँ। यही उसे कहता है नहीं, किसने कहा है। और वो उसके क्लोज आता है और उसके हैंड को होल्ड कर लेता है और मैंकॉन से कहने लगता है तुम तो बहुत अच्छे हो, तुमने तो मुझे एक बेटर पर्सन बना दिया है। दो महीने से जब से हम दोनों साथ हैं उस समय से मैं काफ़ी खुश हूँ। उसकी ये बातें सुन के मैंकॉन और भी ज़्यादा रोने लगता है। यही आगे उससे कहता है मैं तो अब तक ये नहीं समझ पाया कि हम जैसे दो पर्सन क्या कभी एक साथ आ सकते हैं, लेकिन देखो आज हम दोनों साथ में हैं। यहाँ पर जो यही होता है वो मैंकॉन के हाथ को छोड़ देता है और दूर जाके खड़ा हो जाता है। मैंकॉन यहाँ पर रोते हुए यही से कहने लगता है मैं जानता हूँ मैंने तुम्हें बहुत हर्ट किया है, बहुत तकलीफ़ें दी है मैंने तुम्हें, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे कभी माफ़ ना करो। जो भी आज तक मैंने किया है उसके लिए मैं तुमसे कभी माफ़ी नहीं मांगूंगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे हमेशा याद रखो, कभी मुझे भूलना मत। तुम मेरे आखिरी और पहले प्यार हो। ये सब सुन के यहाँ पर यही भी इमोशनल होने लगता है। मैंकॉन उसे आगे कहता है कि मैं तुम्हें हमेशा याद रखूँगा, हो सके तो तुम भी मेरी बुरी यादों के सहारे ही मुझे याद रख लेना, प्लीज़ मुझे कभी मत भूलना। तभी हम देखते हैं यहाँ पर यही को नज़र आने लगते हैं कुछ फायरफ्लाइज। उन्हें देखकर यही को याद आता है कि जब मैंकॉन और यही यहाँ पर पहली बार आए थे तो उससे मैंकॉन ने कहा था जब हम दोनों फ्रेंड बन जाएंगे शायद तब हम यहाँ पर फिर से फायरफ्लाइज को देख पाए। यहाँ पर उन सबको देखकर यही काफ़ी ज़्यादा रोने लगता है। मैंकॉन उसके क्लोज आता है और उसे हग कर लेता है। यहाँ पर दोनों एक दूसरे को हग करके बहुत ज़्यादा रोते रहते हैं। उसके बाद मैंकॉन यहाँ पर यही को किस करता है और उसके बाद कहने लगता है यही से तुम अपना ख्याल रखना। यही यहाँ पर मैंकॉन से कहता है तुम भी। उसके बाद हम देखते हैं वहाँ से चला जाता है मैंकॉन। दिखाया जाता है एयरपोर्ट पे, जहाँ पर मैंकॉन की पूरी फैमिली होती है, साथ में होंग और उसकी फ्रेंड भी। यहाँ पर वो सभी मैंकॉन को गुड बाय बोलते हैं और उसके बाद मैंकॉन वहाँ से जाने लगता है तो दूर खड़े हुए यही को दिखाया जाता है जो मैंकॉन को जाते हुए देख रहा होता है और काफ़ी इमोशनल और सैड रहता है। यहाँ पर मैंकॉन रुकता है और यही की तरफ देखकर स्माइल करता है।
सो यहाँ पर मैंकॉन को देखकर यही भी स्माइल करता है और उसे बाय बोलने लगता है। मैंकॉन के जाने के बाद यही यहाँ पर बेहद ही ज़्यादा रोता है। उसके बाद यही को दिखाया जाता है मैंकॉन के घर पर। यहाँ पर जब वो उसके बेडरूम में जाता है तो वहाँ पर एक बॉक्स रखा रहता है जिसके ऊपर एक स्केटबोर्ड होता है और उस पर एक नोट लिखा होता है जिसमें लिखता है मैंकॉन कि ये तुम्हें चाहिए था ना, सो इसलिए मैंने तुम्हारे लिए इसे परचेज़ कर लिया। यहाँ पर उस स्केटबोर्ड को काफ़ी ध्यान से देखता है यही। उसके बाद यही उस बॉक्स को खोलने लगता है जहाँ पर दिखाया जाता है उसमें वही ड्रैगन होता है जो मैंकॉन ने दिया था यही को। यही काफ़ी ध्यान से उस ड्रैगन को देखता है और इमोशनल फील करने लगता है। साथ में उस बॉक्स में एक टी शर्ट भी होती है मैंकॉन की जिस पर एक नोट लगा रहता है कि तुम इसे पहन सकते हो। यहाँ पर यही उस टी शर्ट को भी हग करता है। साथ में एक कैमरा निकलता है जिसमें उनकी कुछ वीडियोस होती है जिन्हें यहाँ पर यही देखने लगता है। उसमें एक क्लिप होती है जब मैंकॉन ने यही को प्रपोज़ किया था जो उसने उस समय बनाई थी, जहाँ पर वो रिकॉर्ड करता है कि आज से यही मेरा बॉयफ्रेंड बन गया है और आज से हम दोनों कपल्स हैं। सो ये सारी वीडियोस वगैरह देखकर यहाँ पे यही बहुत ज़्यादा रोने लगता है और वो हग करने लगता है उस कैमरे को ही। यहाँ पर वो मैंकॉन को बहुत ज़्यादा मिस करता है, बट फिर भी उसने मैंकॉन को अपने से दूर जाने दिया ताकि वो अपना सपना पूरा कर सके। यहाँ पर फिर दिखाया जाता है कि टाइम इसी तरीके से आगे जाने लगता है। यही की आवाज़ सुनाई देती है जो कह रहा होता है कि कुछ मेमोरीज़ ऐसी होती है जो हम कभी भी इरेज नहीं कर सकते और हमारी ज़िंदगी ऐसे ही आगे बढ़ने लगती है। इसके बाद दिखाया जाता है यही को कैफ़े में बैठे हुए, जहाँ पर उसे मिलने के लिए नाइन आता है। नाइन उसके लिए एक बुके लेकर आता है जो वो यही को दे देता है और नाइन उससे पूछने लगता है तुम्हें मुझसे क्या बोलना था। यही कहता है नाइन से, आप जानते हैं ना मैं आपके साथ काफ़ी कंफर्टेबल फील करता हूँ। नाइन उससे कहता है मैं जानता हूँ। यही उससे आगे कहने लगता है आप जानते हैं ना कि मैं आपके लिए क्या फ़ील करता हूँ। तो यहाँ पर नाइन उससे स्माइल करते हुए कहता है हाँ मुझे पता है इस बारे में भी। और फिर उससे कहने लगता है हमें कुछ लंच के लिए ऑर्डर करना चाहिए। इसी के साथ हमें दिखाया जाता है काफ़ी टाइम बीत जाता है। मैंकॉन और यही एक दूसरे से मैसेज के थ्रू बातें करते हैं और दोनों एक दूसरे के टच में रहते हैं। यहाँ पर मैंकॉन उससे कहता भी है कि मैं तुम्हें बहुत मिस करता हूँ। साथ में वो अपनी एक फ़ोटो सेंड करता है यही को, जिसमें उसके साथ टाइगर होता है। तो यही उस फोटो को देख के काफ़ी स्माइल करता है। आगे दिखाया जाता है मैंकॉन ने जो यही को स्केटबोर्ड दिया होता है, यही उससे स्केटिंग भी करता है। साथ में वो मैंकॉन के पास मैसेज करता है तो मैंकॉन उससे कहता है अभी मैं बिज़ी हूँ सो तुमसे बाद में बात करूँगा। यहाँ पर दिखाया जाता है यही को कि वो मैंकॉन को बहुत ज़्यादा मिस करता है। आगे टाइम ऐसे ही गुजरता रहता है, यही का बर्थडे भी आ जाता है जहाँ पर उसे विश करने के लिए नाइन आता है और उसे बुके देता है।
यहाँ पर दिखाया जाता है कि मैंगोन भी उसे बर्थडे का मैसेज करता है, जिससे यही काफ़ी हैप्पी होता है। इसी तरीके से हमें यहाँ पर उसके हर मंथ दिखाए जाते हैं कि किस तरीके से गुजर रहे हैं। इसके बाद दिखाया जाता है एयरपोर्ट पे नाइन को, जहाँ पर भागते हुए यही आता है और नाइन से कहने लगता है, मुझे लगा था मैं लेट हो जाऊँगा और तुम चले जाओगे। नाइन उसे कहता है, तुमसे मिले बगैर मैं कहीं नहीं जा सकता। यहाँ पर नाइन कहता है, अब मैं जा रहा हूँ तो तुम अपना अच्छे से ख्याल रखना। यही यहाँ पे भी थोड़ा सैड नज़र आता है नाइन के जाने से। यहाँ पर नाइन उसे हग करता है और फिर गुड बाय बोल के वहाँ से चला जाता है। इसी तरीके से हफ्ते और महीने गुजरते जाते हैं। यही यहाँ पर अपनी लाइफ में आगे बढ़ता है, पर हमेशा वो मैंगकोन को याद रखता है और उससे बातें करते रहता है, काफ़ी ज़्यादा मिस भी कर रहा होता है। फिर दिखाया जाता है दिसंबर का महीना, जहाँ पर हम देखते हैं मैंगकोन के लिए यही एक वीडियो भी बना रहा होता है क्रिसमस ट्री की और उसे याद कर रहा होता है। साथ में वो यहाँ पर अकेले न्यू ईयर भी सेलिब्रेट कर लेता है और मैंगकोन को याद कर रहा होता है। उसके बाद यही को बार में दिखाया जाता है, जहाँ पर वो अपने बार की रीओपनिंग की पार्टी सेलिब्रेट कर रहा होता है। वहाँ पर उसके सभी फ्रेंड्स और कलीग वगैरह होते हैं। यहाँ पर वो बात करता है होंग और उसके फ्रेंड से भी, साथ में उसके फ्रेंड आ जाते हैं तो उनके साथ भी वो यहाँ पे बातें और ड्रिंक करने लगता है। तभी उसके पास मैंगोन का मैसेज आता है, जिसमें मैंगोन उसे कॉन्ग्रेचुलेशन बोल रहा होता है बार की रीओपनिंग के लिए, और आगे उसमें लिखा होता है कि बैंकॉक आने पर मैं तुमसे मिलूंगा। यही यहाँ पर उस मैसेज को पढ़ के हैप्पी फील करता है। इसके बाद यही जाता है मिस्टर रेड के पास और उनसे कहता है, आपने बार को काफ़ी अच्छे से रिनोवेट किया है, मुझे ये पसंद आया। थोड़े समय बाद हम देखते हैं वहाँ पर एजॉय आ जाती है और यही को कॉन्ग्रेचुलेशन बोलती है, साथ में एक बुके गिफ्ट करती है। यहाँ पर यही उसे थैंक्स बोलता है पार्टी में आने के लिए। तभी एजॉय का ध्यान जाता है एक बुके पर और वो पूछने लगती है यही से कि ये तुम्हें किसने दिया है। तो यहाँ पर यही कहने लगता है एजॉय से, हर महीने मेरे लिए इस बुके को नाइन भेजता है। एजॉय उससे कहती है, क्या नाइन भेजता है? यही कहता है हाँ।